fatakpay se loan kaise le। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी fatakpay loan application से लोन अप्लाई करना चाहते हैं, आप भी fatakpay app से लोन लेना चाहते हैं, तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा fatakpay app से लोन कैसे अप्लाई करते हैं और साथ ही साथ उस पैसे को अपने बैंक अकाउंट में कैसे ट्रांसफ़र किया जाता है, इसका कंप्लीट प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। दोस्तों fatakpay एक ऐसा emergency pay later loan application है जहां से आपको बिना किसी इनकम प्रूफ के, बिना किसी बैंक स्टेटमेंट के और साथ ही साथ अगर आपका सिबिल ख़राब भी है तो भी आपको यहाँ से कुछ ना कुछ अमाउंट का लोन मिल ही जाता है। तो क्या है fatakpay pay later app से लोन अप्लाई करने का प्रोसेस, इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट बताऊंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों fatakpay app से लोन लेने के लिए सबसे पहले आप fatakpay loan app को अपने मोबाइल में डाउनलोड करेंगे। इसका डाउनलोड लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, जाकर आप उस लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आप अपने फ़ोन में गूगल प्ले स्टोर में आके भी fatakpay loan app को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए, मेरा पहले से डाउनलोड है, मैं ओपन कर लेता हूँ। अब जैसा आप fatakpay app को डाउनलोड करके ओपन करेंगे, पहले नोटिफिकेशन का एक्सेस आपको अलाउ करना होगा। अब यहाँ पर आपको लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना है, किस लैंग्वेज में आप fatakpay loan app का यूज़ करना चाहते हैं। इसके बाद नीचे आपको कुछ हाईलाइट्स देखने को मिल जाएगा इस लोन ऐप के बारे में, जैसा कि यहाँ पे बताया गया online personal loan, EMI loan. तो यहाँ से आपको ऑनलाइन लोन मिल जाता है, एक हज़ार रुपये से लेकर बीस हज़ार रुपये तक का लोन आपको यहाँ से मिल जाता है। इंटरेस्ट रेट की बात करें तो बारह परसेंट से लेकर पैंतीस परसेंट टेन्योर जो यहाँ पे लोन टाइम आपको मिलेगा वो तीन महीनों से लेकर चौबीस महीनों के लिए। तो सिंपल आपको लोन अप्लाई करने के लिए कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको कुछ परमिशन अलाउ करना है, नेक्स्ट ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद नीचे आपको टर्म एंड कंडीशन के चेकबॉक्स पर आपको टिक मार्क लगा देना है, एक्सेप्ट एंड अलाउ पे आपको क्लिक करना है और एक एक परमिशन को आप अलाउ करते जाएंगे। जैसे ही सारा परमिशन अलाउ कर देंगे, सबसे पहले आपको रजिस्टर करना होगा fatakpay loan application पर। तो आप अपना फ़ोन नंबर डालेंगे। अब दोस्तों फ़ोन नंबर एंटर करने के बाद नीचे प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। आपका फ़ोन नंबर वेरीफाई किया जाएगा। कुछ सेकंड आपको वेट करना है, आपके नंबर पे एक ओटीपी आएगा, आपको उस ओटीपी को एंटर कर देना है। Then continue option पे आपको क्लिक कर देना है। कुछ सेकंड आपको वेट करना है। अब दोस्तों देख सकते हैं लोन अप्लाई करने के जो फर्स्ट स्टेप है वो आपके सामने आ जाएंगे। फर्स्ट स्टेप में सबसे पहले आपको अपना फर्स्ट नेम इंटर करना है। इसके बाद आप अपना लास्ट नेम इंटर करेंगे एज पर पैन के हिसाब से। इसके बाद आपको यहाँ पे रेफरल कोड का ऑप्शन मिलता है, तो ये ऑप्शनल है, तो इसको आपको छोड़ देना है। नीचे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे आप अपना first name and last name डाल के कंटिन्यू करेंगे, अब आपको यहाँ पे अपना इंप्लॉयमेंट टाइप सेलेक्ट करना होगा। आपका इंप्लॉयमेंट टाइप क्या है, क्या आपका इनकम सोर्स, आप सैलरीड पर्सन हो या सेल्फ एम्प्लॉयड हो। तो दोस्तों अगर आप एक सैलरीड पर्सन हो तो सैलरीड सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद कंपनी नाम डालेंगे जिस कंपनी में आप जॉब करते हैं। तो चलिए हम जिनका लोन अप्लाई कर रहे हैं वो एक सेल्फ एम्प्लॉयड है, तो हम यहाँ पे सेल्फ एम्प्लॉयड को सिलेक्ट कर लेते हैं। तो हम यहाँ पे सेल्फ एम्प्लॉयड को सिलेक्ट कर लिए हैं। Then नीचे आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब इंप्लॉयमेंट टाइप सेलेक्ट करके आप जैसे ही कंटिन्यू करेंगे, अब यहाँ पर आपको अपना पैन डिटेल्स वेरीफाई करना होगा। तो इसके लिए आप अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे सबसे पहले सेलेक्ट करेंगे, जो डेट ऑफ बर्थ आपके पैन कार्ड में है। इसके बाद आप अपना पैन कार्ड का नंबर डालेंगे, then नीचे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। अब दोस्तों पैन डिटेल्स वेरीफाई हो जाने के बाद आपको आधार डिटेल्स वेरीफाइड करना होगा, अपना केवाईसी कंप्लीट करना होगा। तो इसके लिए सिंपल आपको वेरीफाई आधार विद ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है।
अब इसके बाद आप अपना आधार कार्ड का नंबर यहाँ पे इंटर करेंगे, then नीचे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब आधार कार्ड का नंबर एंटर करके जैसे ही कंटिन्यू करेंगे, आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक सिक्स डिजिट ओटीपी भेजा जाएगा। आपको उस ओटीपी को एंटर करना है, then नीचे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे आप अपना आधार डिटेल वेरीफाई कर लेंगे, अब यहाँ पे आपको अपना सैलरी डिटेल्स देना होगा, आपकी कितनी मंथली इनकम है वो आप यहाँ पे डालेंगे, जो भी आपकी मंथली इनकम है। इसके बाद आप यहाँ पे रिपेमेंट डेट सेलेक्ट कर सकते हैं, यानी आप मंथ का ईएमआई डेट भी सिलेक्ट कर सकते हैं। जो डेट आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे उसी डेट पर आपकी ईएमआई कटेगी। तो चलिए मंथली इनकम डाल देते हैं, ईएमआई डेट सेलेक्ट कर लेते हैं, then continue option पर हम क्लिक कर देते हैं। अब जैसे ही सैलरी डिटेल्स डालकर आप कंटिन्यू करेंगे, अब यहाँ पे आपको अपना एक फेस सेल्फी अपलोड करना होगा। तो सेल्फी कैप्चर करने के लिए आपको गिव परमिशन फॉर कैमरा पे क्लिक करेंगे, आपका फ्रंट कैमरा ओपन होगा। सिंपली आप अपने फेस सेल्फी को कैप्चर करके अपलोड कर देंगे। तो चलिए हम अपना सेल्फी यहाँ पे अपलोड कर देते हैं। अब जैसे आप अपना सेल्फी अपलोड कर देंगे सक्सेसफुली आपके सामने आपका मैक्सिमम लिमिट ऑफर शो हो जाएगा। जैसे कि दोस्तों देख सकते हैं, हमें दस हज़ार रुपये का मैक्सिमम लिमिट ऑफर किया गया है। हम fatakpay ऐप से दस हज़ार रुपये तक का लोन ले सकते हैं। ये हमारा मैक्सिमम लिमिट ऑफर है, लेकिन हो सकता है फाइनल स्टेप कंप्लीट हो जाने के बाद हमारा लिमिट चेंज भी हो सकता है। तो ये हमारा फाइनल लिमिट नहीं है। तो इसी तरीके से आपको भी एक मैक्सिमम लिमिट ऑफर यहाँ पे देखने को मिलेगा। आप चाहे तो नीचे डिटेल्स चेक कर सकते हैं कि अगर आप इस लोन को लेते हैं तो कितना आपको इंटरेस्ट रेट पे करना होगा, कितना आपका प्रोसेसिंग फीस देना होगा, तो सब कुछ डिटेल आप नीचे स्क्रॉल डाउन करके देख सकते हैं। अब सिंपली ऑफर को एक्सेप्ट करने के लिए, लोन को लेने के लिए नीचे आपको दोनों टर्म एंड कंडीशन के चेकबॉक्स पे आपको टिक मार्क लगाना है, then नीचे आपको एक्सेप्ट ऑफर पे क्लिक करना है। अब जैसे आप एक्सेप्ट ऑफर पे क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे आपको तीन स्टेप और कंप्लीट करना होगा। पहले आपको नॉमिनी डिटेल्स ऐड करना है, इसके बाद आपको बैंक डिटेल्स ऐड करना होगा जिस बैंक अकाउंट में आप अपने लोन अमाउंट को लेना चाहते हैं। इसके बाद आपको ऑटो पे सेटअप करना होगा, यानी जो आप लोन ले रहे हैं उस लोन की जो मंथली ईएमआई होगी वो आपके बैंक अकाउंट से ऑटोमेटिक कटेगा। तो इसके लिए आपको ऑटो पे सेटअप करना है। तो आप एक एक करके तीनों स्टेप को कंप्लीट कर लेंगे। तो चलिए हम अपना तीनों स्टेप यहाँ पे कंप्लीट कर लेते हैं। पहले हम नॉमिनी डिटेल्स ऐड कर लेते हैं, बैंक डिटेल्स ऐड कर लेते हैं और बैंक डिटेल्स को वेरीफाइड करके ऑटो पे सेटअप कर लेते हैं। अब दोस्तों देख सकते हैं जैसे हम अपने तीनों स्टेप कंप्लीट कर लिया है, हमारा लिमिट यहाँ पे सक्सेसफुली अप्रूव हो गया है और हमें फाइनल लिमिट जो अप्रूव किया गया है वो आप देख सकते हैं चार हज़ार रुपये का लिमिट हमें दिया गया है। पहले हमें मैक्सिमम लिमिट दस हज़ार रुपये बताया गया था, लेकिन फाइनल में हमें चार हज़ार रुपये का लिमिट अप्रूव किया गया है। तो इसी तरीके से आपको भी अपना फाइनल लिमिट यहाँ पे दिख जाएगा। अब जैसे आपका लिमिट यहाँ पे अप्रूव हो जाता है, अब आप इस लिमिट को अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं। बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करने के लिए नीचे आपको सेंड मनी विड्रॉ नाउ का ऑप्शन दिख रहा है, आपको सिंपली विड्रॉ नाउ पे क्लिक कर देना है। आप विड्रॉ नाउ पे क्लिक करके इस लिमिट को अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप fatakpay एप्लीकेशन से लोन अप्लाई कर सकते हैं और आप यहाँ से लोन ले सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको इस वीडियो में फुल प्रोसेस करके दिखाया है कि कैसे आपको fatakpay एप्लीकेशन से लोन लेना है। तो इस तरीके से दोस्तों आप fatakpay एप्लीकेशन से लोन अप्लाई कर सकते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में और एक नया लोन ऐप का लिंक दिया है, वहां से भी आप ओनली केवाईसी कंप्लीट करके लोन ले सकते हैं विदाउट इनकम प्रूफ के। आपको उस लोन एप्लीकेशन से भी इमरजेंसी लोन मिल जाएगा। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपके मन में कोई भी कंफ्यूजन है वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए और वीडियो को आगे शेयर जरूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद।